हेलो भाई, तो आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है school leadership concepts and application. अब ये हमारे सिलेबस में टेन मार्क्स का आएगा। टेन मार्क्स का इन द सेंस कि दस क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दस नंबर का, हमें पता है, ठीक है, वेरी गुड। लेकिन हमें कैसे पता कि ये दस नंबर का ही आएगा, दस नंबर से ज़्यादा का या कम का क्यों नहीं आएगा? आओ दिखाता हूँ। ये रहा हमारा सिलेबस और इसमें आप जैसे ही नीचे आओगे पीआरटी के सिलेबस में, ठीक है ना, नीचे आते ही यहाँ पर ये आ जाता है हमारा डी पॉइंट पे, डी पॉइंट पे स्कूल ऑर्गेनाइजेशन एंड लीडरशिप। इसमें आज जो हम करने वाले हैं, एक तो लीडर कौन होता है सबसे पहले तो ये पता चल जाएगा आपको, फिर उसके बाद reflective practitioner, team builder, initiator and coach. ये कोच वाला पॉइंट थोड़ा ध्यान रखना, प्लस रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर, इन दो से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है पहले इसमें। थर्ड फिर क्या आता है, तीनों लीडरशिप के टाइप जो स्कूल लीडरशिप में काम आते हैं। लीडरशिप के और भी टाइप बताऊंगा, लेकिन स्कूल लीडरशिप में ये तीन मेनली काम आते हैं। उसके अलावा विजन बिल्डिंग, गोल सेटिंग, ये दोनों किसका पार्ट है? ये दोनों है स्कूल के डेवलपमेंट प्लान का। जब हम स्कूल का डेवलपमेंट प्लान बनाते हैं कि भाई स्कूल को कैसे ग्रो करना है, कैसे और ज़्यादा इंप्रूवमेंट्स करानी है, तो इसके लिए जो हम प्लानिंग करते हैं उसमें ये दोनों चीज़ें काम आती है। विजन क्या होगा उसका, हम क्या क्या गोल्स टारगेट्स रखेंगे, ठीक है। लेकिन स्कूल डेवलपमेंट प्लान बनाता कौन है? एसएमसी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों में से एक, इसके बारे में बात करेंगे। तो आज के क्लास में हम ये तीन टॉपिक कर लेंगे। तो तब तक अपना पेन कॉपी बिल्कुल अपने हाथ में लेके रेडी होके बैठ जाइए। क्यों? क्योंकि साथ साथ में नोट बना के आप लोगों को चलना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कराने वाला हूँ, यही चीज़ें फिर बाद में कल को आप DSSSB वगैरह की तैयारी करोगे तो एसएमसी उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। तब तक आप लोगों के लिए एक मेरी तरफ से क्वेश्चन है कि आपने ये बताना है कि एसएमसी जो है ये कौन से पार्ट से मतलब फॉर्मेशन हुई थी, संविधान का आर्टिकल है या आरटीई का है, किसका क्या है। जब तक हम करेंगे तब तक आपकी प्रीवियस नॉलेज थोड़ी सी चेक हो जाएगी। आप लोगों ने ये बताना है कि ये एसएमसी कितने मेंबर होते हैं, मतलब जितना बता सकते हो उतना कोशिश करना बताने की, ठीक है जी। चलिए स्टार्ट करते हैं। फिर सबसे पहले आता है जो जैसा काम जैसा नाम वैसा काम, अर्थात सबसे पहले जब हम बात करते हैं लीडर, ठीक है जी, लीडर की, तो लीडर में होता कौन है लीडर? अब लीडर कौन होगा? जो किसी टीम को लीड करने वाला होगा। कौन होगा भाई? जो किसी टीम को लीड करने वाला होगा। Lead in the sense initiator होगा, जो उसकी टीम को जरूरत पड़ने पर या कोई भी काम जरूरत पड़ने पर इनिशिएटर होगा, जो जो सबसे पहले काम करने वाला होगा जरूरत पड़ने पर, बिल्कुल ठीक बात है, इनिशिएटर। उसके अलावा अकेला सब काम करेगा क्या? अगर सब कुछ काम अकेला करेगा तो फिर लीडर कहेगा। समझ में आई या नहीं आई? समझ में आई या नहीं? फिर तो एक्टर कह लो, हीरो कह लो, इस टाइप के वर्ड कह सकते हो आप, ठीक है ना। लेकिन लीडर का, लीडर तो वो है ना जो सबको साथ में लेके चले। तो एक टीम की फीलिंग वाला होगा जिसमें टीम स्पिरिट आती है, टीम स्पिरिट, ठीक है, टीम स्पिरिट बोल दो या team, team builder, team build करने वाला हो। समझ में आई या नहीं आई? इसके अलावा मेंटर हो, जरूरी थोड़ी है कि सब चीजें उसकी सबको पता ही हो, समझाने वाला हो। समझे, समझ में आई या नहीं आई? चीजें छोटी छोटी हम सबको समझाने वाला हो। हम आप समझोगे कि सर ये छोटी छोटी चीजें क्यों बता रहे हो हमें, भाई यहीं से स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। लीडर की कौन सी क्वालिटी है? इनिशिएटर होता है भाई, ठीक है। टीम स्पिरिट की भावना को लेके इनकलकेट करने की कोशिश करता है अपनी टीम के अंदर। समझ में आई? ऐसा नहीं कि इंडिविजुअल ही सब कुछ है, टीम एज ए होल हम अपनी टीम को आगे लेके चलेंगे, अकेले अकेले आगे भाग जाएंगे कोई फायदा नहीं है। टीम को फ्रेम इस तरह से करेगा जिससे गोल अचीव हो सके। मेंटर होगा, मतलब जरूरत पड़ने पर सबको गाइड भी कर सकता है। इतना समझ आ गया नहीं आया बताओ भाई? ठीक है जी। अब इसमें एक मेन पॉइंट जो मैंने अभी तक डिस्कस नहीं किया था वो करने वाला हूं, उसके लिए थोड़े से रेडी हो जाइए आप लोग, ठीक है। अरे हो जा भाई, हाँ जी। अब इस, हाँ जी, अब इससे थोड़े से आगे आ जाइए। अब इसमें आता है एक जो लीडर होता है ना, उसकी सबसे एक मेन बात ये भी होती है कि वो कौन होता है, रिफ्लेक्टिव, रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। कौन होता है भाई? रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर, है ना, ठीक है जी। कहाँ गया ये? हाँ, रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। अब ये कौन सा होगा? ये टर्म तो हमारे पास पहली बार आया भाई, रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर का एक ऐसा मतलब होता है भाई, जो लीडर अपनी टीम मेंबर्स की एक्सपीरियंसेस, ठीक है, वो कितना एक्सपीरियंस होल्ड करते हैं, उसके अलावा उनका थिंकिंग प्रोसेस, ठीक है जी, कि वो किस तरह से सोच सकते हैं, वो इनोवेटिव है यानी अपना खुद का भी उसका एक्सपीरियंस है ना, अपनी कैपेबिलिटीज, अपने टीम मेंबर्स की कैपेबिलिटीज, कितने टीम मेंबर्स है, इस तरह की जब वो एनालिसिस करे, क्या करे भाई, एनालिसिस, अरे एनालिसिस, हाँ जी, जब वो एनालिसिस करे तब उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। समझ में आई या नहीं आई? एक लीडर की सबसे खास बात होती है कि वो रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर होता है। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, और कहाँ आया हुआ है अभी देखो प्रीवियस ईयर हमारे पास है नहीं, तो मैं आप लोगों के लिए ये चीज़ें कहाँ से उठा सकता था, टेस्ट बुक की ऐप से, ठीक है, तो या फिर जो मॉक टेस्ट जहाँ से हम देते हैं वहाँ से। तो मॉक टेस्ट में रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर से क्वेश्चन उठता है, ठीक है जी, समझ आ गया रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर क्या होता है, जो अपनी टीम मेंबर्स की क्वालिटीज को एनालाइज करे, है ना, अपने खुद के पॉजिटिव नेगेटिव्स को एनालाइज करके चलता है, अपनी अच्छी बुरी बातों को एनालाइज करके चलता है, उसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। वो लीडर होता है रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर। अब इसके बाद आ जाओ भाई, ठीक है, अरे हाँ, अब इसके बाद आ जाओ थोड़े से, एक सेकेंड बस, इसकी एक और मेन चीज आपको बता देता हूं, फिर उसके बाद आगे चलेंगे। लीडर की एक, एक और मेन क्वालिटी क्या होती है भाई, अरे चल पड़ भैया, लीडर की एक और मेन क्वालिटी ये है कि लीडर होता है कोच स्टाइल में भी काम करेगा लीडर। अब आप कहोगे सर ये क्या बात हुई, कोच क्या होता है? कोच इन द सेंस कि वो तुरंत अपनी टीम की स्ट्रेंथ, है ना, स्ट्रेंथ, ठीक है जी, थोड़ी बहुत स्पेलिंग समझ लेना भाई, स्ट्रेंथ संभाल लेना मतलब स्ट्रेंथ और वीकनेस, ठीक है जी, स्ट्रेंथ और वीकनेस, इन सबको दिमाग में मद्देनजर रखते हुए प्लानिंग करे, उनको लीड करे, ठीक है, उनको संभाले। इसके अलावा वो तुरंत ये भी उनके अंदर इतनी भी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि वो ये जान भी पाएगा या नहीं पाएगा कि भी स्ट्रेंथ क्या और वीकनेस क्या है। जब इन चीज़ों की बात आए और फिर कोई गाइड करने की कोशिश करे तो उसको बोलते हैं कोच स्टाइल लीडरशिप। क्या बोलते हैं भाई? कोच स्टाइल लीडरशिप। या उस लीडर की जो ये क्वालिटी होती है इसको बोलते हैं कोच स्टाइल लीडर। समझ में आई? कोच स्टाइल लीडर। इतना समझ आ गया या नहीं आ गया बता दो भी, जल्दी बता दीजिए। अगर आ गया है तो ठीक है, फिर हम आगे चलते हैं थोड़ी सी, ठीक है ना, फिर आगे चलते हैं। अब इसके बाद आता है भाई लीडर की और क्या क्या क्वालिटी होती है। देखो मेन जो हमने अभी तक आप लोगों के सामने लेके आनी है उनमें से दो तीन चीजें आप लोगों के सामने यहाँ लिख देता हूं मैं। जैसे वन हु इनिशिएट्स और टेक्स द फर्स्ट स्टेप, ठीक है जी, जो इनिशिएटर की तरह पे काम करे, ठीक है, इनिशिएटर की तरह पे। उसके अलावा मेंटेन से पॉजिटिव आउटलुक, ऐसा होना कि बिल्कुल पहले ही ये कहते यार ये काम थोड़े होगा, तुम लोगों से तो होगा ही नहीं ये काम, इस तरह की बातें करने वाला बिल्कुल भी एक अच्छा लीडर नहीं है, ठीक है।
अच्छा लीडर कौन होगा? जो पॉजिटिव आउटलुक लेके आगे चलेगा। उसके अलावा सेल्फ मोटिवेटेड, मतलब अपनी अच्छी बुरी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अपने गोल का वाई वाला पार्ट जब क्लियर होगा तो ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिकली हम भी मोटिवेटेड होंगे और हमारा लीडर भी तभी मोटिवेटेड होगा जब उसका वाई कि हमने गोल अचीव ही क्यों करना है, क्या अचीव करना है, और ठीक है, तो सेल्फ मोटिवेटेड, इंट्रिंसिक मोटिवेशन। अब ऐसा ना हो कि लीडर को खुद उसकी टीम मोटिवेट कर रही है, ठीक है, फिर कैसे काम चलेगा, ठीक है जी। उसके अलावा motivates, motivate and influences others. देखो दो तरीके से काम होती है, या तो आप मोटिवेट कीजिए या इन्फ्लुएंस कीजिए, ठीक है, ये हो गया, ठीक है जी, इन्फ्लुएंस। लेकिन एक होता है मैनेज, ठीक है, ए, एक होता है किसी को किसी तरह से, मतलब क्या कहते हैं उसको, डिक्टेट करना, है ना। मेनली एक वर्ड समझ लीजिए आप, मैनेज, ठीक है, मैनेज, अरे मिट जा, थोड़ा समझ लेना भाई। इसके अलावा एक वर्ड आता है मैनेज, ठीक है ना। इन्फ्लुएंस और मैनेज में क्या डिफरेंस है, यहां से क्वेश्चन बनेगा। अब देखो, इसका आपको जब तक मैं बताऊंगा तब तक आप लोगों ने अपने मन में एक सोच लेना कि भाई आपके मन में जो फर्स्ट आइडिया है इन्फ्लुएंस और मैनेज में वो क्या डिफरेंस आता है, तब तक फिर अगली चीज बताता हूं, फिर आगे बताऊंगा इसका। फिर आता है maintains consistent efforts for bringing changes, लगातार स्ट्राइव करता है कि और ज्यादा पॉजिटिव चेंजेस आ सके और, और ज्यादा क्वालिटेटिव चेंजेस आ सके, ठीक है जी, और ज्यादा नई नई स्किल्स एक्वायर कर सके, ठीक है। इस तरह के जब एफर्ट्स करता है तो एक अच्छा लीडर होता है। इतना क्लियर हुआ? होपफुली इतना क्लियर हो गया होगा भाई। अब आ जाओ, अब लीडरशिप की कौन-कौन से टाइप होती हैं जो हमारे स्कूल में काम आती हैं, school in the sense educational field में भी काम आती है। अब बहुत सारी टाइप है, उनमें से एक दो मैं आप लोगों को बता भी दूंगा। उनमें से कुछ मेन टाइप है जो मॉडल्स ऑफ स्कूल लीडरशिप, मतलब अरे क्या बीच में घुस गया है ना, इनमें से कुछ मेन टाइप की हैं जो हमारे स्कूल में भी काम आती हैं। कहाँ काम आती हैं? स्कूल में भी काम आती हैं। तो उनमें से एक हमारी है भाई इंस्ट्रक्शनल या फिर एकेडमिक लीडरशिप, इंस्ट्रक्शनल या एकेडमिक लीडरशिप, ठीक है जी। इंस्ट्रक्शनल या एकेडमिक लीडरशिप, जैसा इसका नाम वैसा इसका काम, अरे सॉरी, जैसा इसका नाम वैसा इसका काम। अब वो कैसे, जब हम स्कूल में इंस्ट्रक्शन देने की काम करते हैं या फिर जब बच्चों को करिकुलम, है ना, इंस्ट्रक्शनल लीडर कौन से होते हैं या फिर इंस्ट्रक्शनल लीडरशिप कौन सी होती है, जब आप करिकुलम ट्रांजैक्शन पे मेनली फोकस करते हो, ठीक है जी, करिकुलम ट्रांजैक्शन के ऊपर मेनली फोकस करते हो या क्लासरूम एक्टिविटीज के ऊपर जो फोकस करते हैं ना, उनको जो आगे लेके बढ़ाने की कोशिश करते हैं या फिर जो उससे जो डिजायर्ड अचीवमेंट आउटकम्स हम प्राप्त करने की कोशिश करते हैं, वो सारी चीज़ें आएंगी एकेडमिक लीडरशिप। जैसा नाम वैसा काम, ये आपको पहले हिमांशु सर बता भी चुके हैं, ठीक है जी। इसके अलावा फिर इसके और इसमें देखो सुपरवाइजर के तौर पे काम करेगा, है ना, और ये सारी चीज़ें भी इसमें आएंगी। लेकिन एक गजब की चीज़ जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है वो है ट्रांसफॉर्मेशनल। कौन सा है भाई? ट्रांसफॉर्मेशनल। ये चीज़ एक सेकंड मैं थोड़ा सा इसको पतला कर लेता हूँ, काम आ जाएगा फिर। हाँ जी, चलिए फिर आता है ट्रांसफॉर्मेशनल। कौन सा काम आता है भाई? ट्रांसफॉर्मेशनल। अब ट्रांसफॉर्मेशनल में क्या होता है? हाँ जी, ट्रांसफॉर्मेशनल में आप लेमैन ले, आप ये पढ़ लेना, लेकिन मैं आप लोगों को एक ऑलराउंड आइडिया दे देता हूँ और आप लोगों को इसकी हिंदी पीडीएफ भी मिल जाएगी। समझ आई या नहीं आई? इंग्लिश में हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, आपको हिंदी पीडीएफ मिल जाएगी। ट्रांसफॉर्मेशनल में क्या होगा, जब आपकी क्वालिटीज की बात करें, किसकी बात करें? क्वालिटीज की बात करें, है ना, या फिर स्किल्स की बात करें, किसकी बात करें? स्किल्स की बात करें। जब ऐसी बातें करें तो इसका मतलब है कि भी कहीं ना कहीं जो लीडर है वो वर्क कल्चर को, वो कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट को ट्रांसफॉर्म करने की, मतलब पॉजिटिव ट्रांसफॉर्म करने की बात कर रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे? Transformational leadership. अब ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप में क्या, किस चीज के ऊपर मेन फोकस होगा कि भाई स्कूल का जो कल्चर है वो प्रोडक्टिव हो, ठीक है जी। जैसे ही एग्जाम हुए तुरंत पीटीएम कंडक्ट करवाया, ये सब चीजें किस में आएंगी? ये सब चीजें आ जाएंगी भी हमारी ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप में। इतना समझ आ गया या नहीं आया जी, बताइए, बताओ, इतना समझ आया नहीं आया? और एक चीज याद रखना, जो आज के टाइम पे, जो आज के टाइम पे हमारे एग्जिस्टिंग स्कूल एनवायरनमेंट में काम आती हैं सबसे इंपॉर्टेंट, वो ट्रांसफॉर्मेशनल होती है, ठीक है जी। ट्रांसफॉर्मेशनल, और इसके अलावा, इसके अलावा भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट होती है। और इसके अलावा जो हमारी प्राइवेट कंपनीज में होती है ना कि हम एक्स्ट्रा करी अपनी जो टीम होती है इनमें कंपनीज में वो टीम्स बना देते हैं, फिर उनकी अलग-अलग कोर्सेज कराते हैं और फिर उनसे दबा के खींच के काम लेता है, उनकी लिमिट्स पुश करते हैं, ये भी ट्रांसफॉर्मेशनल में ही आएगा, ठीक है जी। इतना समझ में आया नहीं आया? इतना समझ आ गया नहीं आ गया बताओ, ठीक है। अब ट्रांसफॉर्मेशनल से भी कोई इंपॉर्टेंट होता है क्या? हाँ जी बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। अब इसके बाद आता है एक डिस्ट्रीब्यूटेड लीडरशिप। क्या होता है? Distributed leadership.
बताओ इसके बारे में आप लोगों ने पहले अगर कुछ पढ़ा तो मन में सोच लेना, अगर नहीं पढ़ा तो मैं पढ़ा रहा हूँ। हाँ जी, जैसा इसका नाम वैसा काम। अब वो कैसे <laughs> डिस्ट्रीब्यूटेड लीडरशिप में क्या होता है कि जो पावर्स होती है ना, लीडर जो होता है वो पावर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देता है। डिस्ट्रीब्यूट इन द सेंस क्या सारी पावर्स दूसरों के हाथ में चली जाती है? नहीं। जैसे मेरे पास आ गया क्लीनलीनेस डिपार्टमेंट, ठीक है नहीं ठीक है, किसी के पास आ गया एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट, और एक तीसरे बंदे के पास आ गया हमारा कुछ भी लगा लो आप, स्टाफ रूम कमेटी होगी बनवा ली उस किसी से, किसी के पास टाइम टेबल वाला आ गया, किसी के पास एडमिशन डिपार्टमेंट आ गया, ठीक है जी, है ना। तो ये क्या हो गए, ये इसने डिस्ट्रीब्यूट कर दी, लेकिन ये अल्टीमेटली रिपोर्ट किसको करेंगे, इसको करेंगे जो इनका लीडर है, है ना। जो फाइनल पावर्स है वो किसके पास है, लीडर के पास ही है। समझ में आई या नहीं आई? अब ट्रांसफॉर्मेशनल के बाद, हरे राम, हाँ जी, अब ट्रांसफॉर्मेशनल के बाद सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो डिस्ट्रीब्यूटेड बन गया हमारा। समझ में आई या नहीं आई? डिस्ट्रीब्यूटेड, अगर आपको डिजायर्ड आउटकम्स आज के टाइम पे स्कूल से लेके आने तो सबसे इंपॉर्टेंट है डिस्ट्रीब्यूटेड। पहले नंबर पे डिस्ट्रीब्यूटेड, फिर उसके बाद ट्रांसफॉर्मेशनल। ठीक है, समझ आई या नहीं आई? जो प्रैक्टिकल वे में यूज होता है, समझ आई या नहीं आई? देखो यहां पर लिख भी रखा ना, however the leader holds the retains the positional responsibilities, है ना, which comes with the head of the school. ठीक है, और इसके अलावा it is believed that students outcomes student outcomes are more likely to improve when leadership is distributed. ठीक है जी, इतना समझ आया नहीं आया? जब डिस्ट्रीब्यूटेड लीडरशिप होती है तो स्टूडेंट्स का आउटकम मैक्सिमाइज हो जाता है। अब इन के अलावा एक और हमारे पास बचती है, वो है शेयर्ड लीडरशिप। बस इतना समझ लीजिए, शेयर्ड लीडरशिप वो होती है जब आप लोग अपनी पावर्स को ही दूसरों को दे देते हो। समझ में? अगर क्लीनलीनेस डिपार्टमेंट किसी के पास है तो सारे क्लीनलीनेस की फाइनेंशियल पावर्स तक भी उसके पास ही है, है ना। एक से ज़्यादा लीडर्स हो जाए, है ना, ये एक लीडरशिप नहीं होती, इसके अंदर रेंज ऑफ लीडरशिप होती है। समझ में आई? Range of leadership behaviours and actions for involving others in decision making such as consensus making, voting and delegation. ठीक है, अब इसके बाद क्या होता है, इसमें जो मेन कोर वैल्यू होती है वो कोलैबोरेशन की होती है। शेयर्ड में, शेयर्ड लीडरशिप में जो कोलैबोरेशन की वैल्यू होती है वो कोर में होती है, बिल्कुल सेंटर पॉइंट होता है उसका। इतना समझ आया नहीं आया?
अब इसके बाद आगे सुनिए, इसमें इससे ज़्यादा कुछ नहीं आएगा। अब आता लीडर्स, लीडरशिप फॉर लर्निंग। अब सबको मिला दो आप, बस इतना समझिए, सबको मिला दीजिए और सबकी अच्छी अच्छी चीज़ें एक जगह पे ले आइए, उसको बोलते हैं लीडरशिप फॉर लर्निंग। जहां पर आपको ये कह दे, देखो जहां पर आपको ये कह दे कि भी एकेडमिक्स की भी अच्छी अच्छी चीज़ें उठा लो और उसके अलावा ट्रांसफॉर्मेशन की भी अच्छी अच्छी चीज़ें उठा लो, डिस्ट्रीब्यूटेड और आपकी शेयर्ड लीडरशिप की भी अच्छी अच्छी चीज़ें उठा लो, तो ये सब मिलके बन जाएगी लीडरशिप फॉर लर्निंग। अब इसमें क्या होगा, ensuring that all stakeholders in the school are continuous and life long learners. जहां पर आपसे ये क्वेश्चन पूछ ले कि भी ऐसी कौन सी लीडरशिप है जिसमें आपसे जो लीडर है, लीडर ही एक लर्नर है। क्या है भाई, लीडर ही एक, ये क्या बन गया, हाँ जी, लीडर ही एक क्या है, लर्नर है, तो वो क्या हो जाएगा भाई, लीडरशिप फॉर लर्निंग। यहां से इतने ही क्वेश्चन बनते हैं, इसके अलावा एक बार इसको स्कैन जरूर कर लेना भाई, ठीक है। कई बार ये होता है कि हम जब पढ़ाते हैं ना, उसमें प्लस फाइव हमेशा जोड़ के चलना। मान लो हंड्रेड परसेंट हमने समझा दिया, उसमें प्लस फाइव परसेंट आपने जोड़ के ही चलना है। Plus five in the sense कि पाँच परसेंट वहां से आएगा जो आप खुद पढ़ोगे। हम चाहे कितना ही कोशिश कर लें या कोई भी कोचिंग वाला, जब तक आप खुद से नहीं पढ़ोगे तो उसमें वो चांद सितारे वाली तैयारी होगी ही नहीं, ठीक है नहीं, ठीक है जी। ये इसकी सारी क्वालिटीज हैं, ये आप एक बार इसमें कर सकते हो जी। जैसे विज ट्रांसफॉर्मेशनल में मैंने बताया ना कि आपकी क्वालिटीज और इन चीज़ों के बारे में बात होगा। विजन एंड गोल सेटिंग इसमें होता है, ठीक है। मोटिवेटिंग एंड डेवलपिंग पीपल, जहां developing people in the sense कि चरित्र निर्माण करना, व्यक्ति निर्माण करना, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करना, तो वो किस में आ जाएगा, ट्रांसफॉर्मेशनल में आ जाएगा। इस्टेब्लिशिंग स्ट्रक्चर एंड प्रोसेसेस कि भी किस तरह से कोई ऑर्गेनाइजेशन काम करेगी, वो सारी चीज़ें ट्रांसफॉर्मेशनल में आएगा। स्टूडेंट लर्निंग पे मेनली जो फोकस होता है ट्रांसफॉर्मेशनल में होता है, लेकिन जो मैक्सिमम आउटपुट होता है वो आएगा डिस्ट्रीब्यूटेड लीडरशिप में, जो आज के स्कूल में हम काम करते हैं। अब समझ आ गया नहीं आ गया सबको, इतना समझ आया नहीं आया? अब आगे चलें भाई। अब इसके बाद आप लोगों के पास लिए मेरे पास एक छोटा सा काम है भाई, छोटा सा काम इन द सेंस मैंने जो आप लोगों को होमवर्क दिया था, होमवर्क इन द सेंस कि जो काम बताया था वो बता दीजिए मुझे, कितने बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने एसएमसी के बारे में पहले सुना है। तो अब एक बात बताओ, जब हम इतनी लीडरशिप की बात कर रहे हैं, इतनी सारी इधर उधर की बातें कर रहे हैं, तो क्या ये सब एवं ही हवाबाजी में हो रहा है क्या? नहीं जी, ये सब हम किस लिए कर रहे हैं, ये एक सेकंड, ये मैं थोड़ा सा जूम कर लूँ जिससे आप लोगों को और अच्छे से दिखे, ठीक है जी। ये लीजिए भाई, एक सेकेंड बस, हाँ जी।
अब इसमें आता है भाई हमारा स्कूल डेवलपमेंट प्लान। क्या आ गया भाई? स्कूल डेवलपमेंट प्लान। मतलब स्कूल डेवलपमेंट प्लान के इन द सेंस, देखो भाई हम अपने स्कूल की डेवलपमेंट के लिए कैसे प्लानिंग करते हैं, ये चीज़ के बारे में अब हम बात करेंगे। अब कौन-कौन इसके लिए, देखो स्कूल के सारे प्रिंसिपल, सारे स्टेक होल्डर्स, चाहे वो टीचिंग स्टाफ हो या फिर नॉन टीचिंग स्टाफ हो या फिर आपकी कम्युनिटी, ठीक है जी, उसकी इन्वॉल्वमेंट हो, या फिर देखो ये रहा कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट हो, या फिर उसके अलावा आपके बच्चों के पेरेंट्स हो, यहाँ तक कि school head, school head in the sense जो बच्चों का स्कूल हेड है, स्टूडेंट हेड जो होता है, आप कुछ भी स्कूल कैप्टन बोल सकते हो उसको, ठीक है जी, स्कूल कैप्टन है ना, गर्ल या फिर चाहे वो बॉय, दोनों, इन सबकी इन्वॉल्वमेंट होती है एक ऐसे काम के लिए जिससे स्कूल का डेवलपमेंट हो सके। क्या उसके स्कूल का डेवलपमेंट, इसके लिए सब मिल बैठकर प्लानिंग करते हैं, सब मिल बैठकर प्लानिंग करेंगे कि हमारे स्कूल की हम कैसे डेवलप कर सकते हैं, एक विजन लेके चलते हैं। ये मैंने एक आपको रफ आइडिया दिया अभी। अब इसके बाद आगे चलिए, अब इसके बाद आगे चलिए, क्या आगे चलना अभी, ये सब लोग मिलके, कौन, पेरेंट्स, एक सेकंड, हाँ जी, कौन कौन, पेरेंट्स, आप अपनी कॉपी में इसके नोट्स भी बना सकते हो एक चीज। उसके अलावा दूसरा कौन है भाई, पेरेंट्स के अलावा आपके टीचर्स, ठीक है जी, टीचर्स। तीसरा कौन है, है ना, आपका मतलब teachers in the sense school के जो मेंबर्स हैं, ठीक है, वो वाले। उसके अलावा कम्युनिटी आपकी, है ना, एक सेकंड, ये क्या बना दिया मैंने, हाँ जी, कम्युनिटी होगी। और उसके अलावा आपका कोई ना कोई एक ही इलेक्टेड मेंबर, कम्युनिटी के अंदर ही आपका आ जाता है कोई ना कोई एक ही बढ़िया इलेक्टेड मेंबर आपके आसपास का, या कोई ऑफिसर इस टाइप से। ये सब मिलके बनाते हैं कमेटी। क्या बनाते हैं? ये सब मिलके बनाते हैं कि कमेटी। इस कमेटी को बोलते हैं हम एसएमसी। क्या बोलते हैं? एसएमसी। याद रखना भी इसको, एसएमसी। एसएमसी का मतलब क्या होता है अभी? School management committee. क्या बनेगी भी ये? School management committee. अब अभी के लिए ना केवल एसएमसी के ऊपर वापस से आ जाइए अभी। किसके ऊपर वापस से आ जाइए? एसएमसी के ऊपर। एक सेकेंड, चलो एसएमसी आप लोगों को बाद में पढ़ाऊंगा, पहले अभी एसएमसी से केवल इतना ही समझिए कि एसएमसी एक कमेटी होती है जिसमें स्कूल के कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग आपकी कम्युनिटी के होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आगे चलिए, अब स्कूल डेवलपमेंट प्लान ऐसे थोड़ी हवाबाजी में बन जाएगा, उसके लिए कुछ विजन होगा। सबसे सबसे पहले स्कूल की जब डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? स्कूल की, है ना, जब डेवलपमेंट की बात करते हैं, हाँ जी, स्कूल डेवलपमेंट जब प्लान तैयार करते हैं तो इसके लिए पहले एक आपके पास बेसिक विजन होना चाहिए। क्या होना चाहिए भाई? हमारे पास एक विजन होना चाहिए। विजन इन द सेंस एक ब्रॉडर आइडिया होना चाहिए, एक हमारे दूरदर्शी होने चाहिए। पहले हम बोलते हैं ना दूरदर्शी कि आपके पास यार इसका विजन तो बड़ा क्लियर है, गोल मतलब एक तरह से इसका लक्ष्य स्पष्ट होना चाहिए, है ना। लक्ष्य स्पष्ट हो आपका तभी तो आप उसके लिए कुछ प्लान कर पाओगे। अब आपको यही नहीं पता कि आपने अपने स्कूल में अगले साल के लिए करना क्या है, तो एक बात बताओ, क्या आप लोग मुझ ये डिसाइड कर पाओगे कि भाई क्या उसके लिए फिर प्लानिंग करनी है या किस चीज के लिए प्लानिंग करनी है? नहीं। तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, पहले आपका विजन क्लियर होना चाहिए। Vision is the first step to provide direction to the school for development. Vision जो होता है, अब आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेगा कि भी school, what is most important for school development plan. सबसे पहले आपको दे देगा टीम फॉर्मेशन, ठीक है, दूसरे नंबर पे दे देगा विजन शुड बी क्लियर, ठीक है, उसके अलावा तीसरा ऑप्शन कुछ भी दे देगा कि भी फॉर्मेशन ऑफ कमेटीज, फोर्थ दे देगा फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तो इस तरह से दे देगा। तो हम जाहिर सी बात है एकदम भागेंगे टीम मैनेजमेंट की तरफ या फॉर्मेशन ऑफ टीम्स की तरफ। लेकिन सबसे पहला जो आएगा, देखो मैं सबसे बताता हूँ, सबसे पहले आएगा विजन। सबसे पहले अगर आपको स्कूल डेवलपमेंट प्लान करना है तो विजन क्लियर होना चाहिए आपका। समझ में आई या नहीं आई? ठीक है जी। अब उसके बाद आता है स्कूल डेवलपमेंट प्लान। एक एक चीज करके बात करेंगे हम। जब विजन के बारे में बात कर रहे हैं, विजन इन द सेंस हमारा लक्ष्य स्पष्ट हो, और लक्ष्य क्या हो वो हमारी एक, अब इसको ना उस स्पष्ट पर्टिकुलर वर्ड नहीं मिल रहा मुझे, है ना, उसके लिए देखो जैसे बताता हूं आपको, vision statement must reflect futuristic intent. Futuristic intent मतलब कि भाई अब इस बार आपके पास 50 बच्चे नए आए, अगली बार आप लोगों ने सोचा कि भाई अगर हमारा स्कूल अभी अभी पिछले दो चार साल से शुरू हुआ है तो अगली बार हम एनरोलमेंट डबल, एडमिशन डबल कर देंगे, शो कर देंगे। तो इसको ध्यान में रखते हुए हमने काम करना है, ठीक है। तो अब इसके बाद आइए थर्ड, इसके बाद आता है vision must be value driven, है ना। जो हमने स्कूल डेवलपमेंट प्लान के लिए हमारा जो विजन है वो वैल्यू ड्रिवन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि उसके लिए हम कुछ भी शाम दाम दंड भेद कुछ भी करने लगे।
जैसे for example, you may want to develop student with the belief that all can learn. अब स्कूल डेवलपमेंट प्लान के अंदर ये भी होगा ना कि आप अपनी एकेडमिक और उसके अलावा अपने स्कूल की को करिकुलर एक्टिविटीज़ को भी कैसे इंप्रूव कर सकते हो, स्कूल में आपकी प्रेयर में और क्या-क्या चीज़ें इंप्रूव कर सकते हो। जो आपकी सीसीए डिपार्टमेंट होगा उसने बैठ के ये प्लान बनाया कि भाई हम आज के बाद जो प्रेयर होगी उसमें एक दिन संस्कृत में प्रेयर कराया करेंगे, ठीक है जी। तो वैल्यू ड्रिवन भी होना चाहिए, एक बढ़िया कोई फैक्ट फिगर भी, तो मतलब साइंटिफिक अप्रोच भी होनी चाहिए विजन में। अब उसके बाद आता है at the same time vision must communicate a direction which is achievable in a time frame, कि भी और टाइम फ्रेम इसके अलावा जो हम रोड मैप बनाने वाले हैं, जो हमारा विजन है वो मेजरेबल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मेजरेबल। भाई एक आधी स्पेलिंग थोड़ा इग्नोर कर देना भाई, है ना, हम प्रेडिक्शन टाइपिंग वाले लोग हैं, है ना, जो फोन में टाइप कर करके सीख रहे हैं चीजें। तो मेजरेबल होना चाहिए। और जो हमारी कमेटीज होती हैं वो जो विजन बनाती हैं कि भी हमें इतने साल के लिए प्लानिंग करनी है, इतने साल के लिए प्लानिंग करनी है, उसमें बेसिकली वो या तो तीन साल के लिए प्लान करते हैं, कितने साल के लिए? तीन साल के लिए, या फिर पाँच साल के लिए। ये आप लोगों ने क्वेश्चन देखा भी होगा, जो एसएमसी है वो स्कूल डेवलपमेंट प्लान में को कितने साल के लिए प्लानिंग करती है, कितने टाइम पीरियड के लिए वो प्लानिंग अपनी या विजन बना के चलती है, वो तीन साल के लिए, मेनली तीन साल के लिए चलती है, या फिर तीन नहीं है तो पाँच साल के लिए भी चलती है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि वो ईयरली प्लानिंग नहीं होती, ठीक है, सब तरह से प्लानिंग होती है। अभी ईयरली प्लानिंग होती है, उसके अलावा ईयरली में भी जब एक बात बताओ, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए आप प्लानिंग करते हो, है ना, ईयरली, है ना, ईयरली, और उसके अलावा आप लोग फिर उसके बाद पीरियोडिक टेस्ट भी लेते हैं, हाफ ईयरली भी लेते हैं, तो वो सब चीज़ें भी तो स्कूल डेवलपमेंट प्लान का ही हिस्सा है, ठीक है। और ज़रूरी नहीं है स्कूल डेवलपमेंट प्लान में हम हमेशा फाइनेंशियल की बात करें, स्कूल डेवलपमेंट प्लान में याद रखना आपका एकेडमिक प्लान भी आएगा, ठीक है जी, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी इसके बाद क्या आता है, सबसे पहले आता है प्लानिंग स्टेज, समझे। अगर स्कूल डेवलपमेंट प्लान में सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट क्या है, उसका विजन क्लियर हो। और अब स्कूल डेवलपमेंट प्लान कितनी स्टेजेस का होता है, ये तीन स्टेज का होता है। पहला होता है प्लानिंग स्टेज, फिर उसके बाद होता है कि जो हमने अब प्लान कर लिया उसको इंप्लीमेंट करने का टाइम आ गया। अब इंप्लीमेंटेशन स्टेज के बाद क्या आएगा, जो हमने इंप्लीमेंट किया उसका रिजल्ट आउटकम क्या निकला है, वो जो एज प्लान हुआ है या फिर कुछ आउट ऑफ द बॉक्स कुछ और ही निकलाया, कुछ पॉजिटिव। हमने 50 एडमिशन करने की सोची थी, हमने सोचा था कि भी हमारा स्कूल का जो रिजल्ट है वो 90% रहेगा, है ना, 90 प्लस बच्चे हमारे आधी से ज़्यादा क्लास का हम कोशिश करेंगे कि भी 90% से ऊपर मार्क्स आए, या फिर हम रेमेडियल क्लासेस चलाया करेंगे कि भी जो जो बच्चे कमज़ोर हैं उनके लिए अलग से एक एक्स्ट्रा जीरो पीरियड स्टार्ट कर दिया। अब उसका कोई बेनिफिट हो भी रहा है या नहीं हो रहा, ये जब बातें करेंगे तो इवेल्युएशन, ठीक है, है ना, वो इवेल्युएशन पार्ट आ जाएगा, मतलब थर्ड स्टेज में। इतना समझ आ गया नहीं आ गया? ये तीन मेन मेन हमारी क्या होगी भी स्टेजेस होगी। याद रखना ये स्टेप नहीं है, ये स्टेज है। जैसे आपकी कोहलबर्ग में है ना, तीन तो उसने स्टेज दी थी, लेकिन सिक्स लेवल दिए थे उसने, इस तरह से था ना, तीन लेवल थे और सिक्स, हाँ सॉरी तीन लेवल थे, ये सिक्स स्टेज थे। हाँ मतलब आप संभाल लेना भाई इसको थोड़ा सा, मैं खुद भी कंफ्यूज हो गया इसमें, लेकिन ऐसा था, वो क्वेश्चन पूछता है कई बार कि भाई कितने लेवल थे और कितने स्टेज थे। कोलबर्ग की तरह इसने भी, हाँ उसने क्या था, तीन तो थे, हाँ तीन तो थी स्टेज और सिक्स थे लेवल। तो अब इसकी चीज ये मान के चलना है ना, बाकी अगर मैं गलत हूँ तो इसको थोड़ा करेक्ट कर देना, क्योंकि कई बार हमें भी चीज़ें इतनी बारीकी से पढ़ने की जरूरत पड़ जाती है, ठीक है। वो टॉपिक अभी कराया नहीं तो इसलिए पढ़ा भी नहीं तो इसलिए तो समझ लेना आप। तो ये तीन हमारी स्टेजेस हैं, हमारी स्टेप्स नहीं है। अब इसके बाद आता है स्कूल डेवलपमेंट प्लान का क्या आपके स्टेप्स। बस इनका एक बार वैसे आइडिया ले लेना, ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले आता है फॉर्मेशन ऑफ कमेटीज। सबसे पहले टीम्स बनेंगी अलग अलग, ठीक है ना, जो डिसाइड करेंगी कि भी किस फील्ड में क्या रिसर्च करने, क्या क्या काम करने हैं। सबसे पहले टीम बना ली, फिर उसके बाद एक सेकेंड जी आगे आ जाओ, फिर उसके बाद आता है भी हमारा, वो क्या करेंगे, जैसे हमारी एक प्लानिंग, एक प्लानिंग टीम हो गई, एक्शन टीम हो गई, लीडरशिप टीम हो गई, अप्रेजल टीम हो गई, है ना। प्लानिंग टीम प्लान करेगी, एक्शन टीम उसके ऊपर क्या क्या कैसे एक्शन किया जा सकता है वो सारी चीज़ें, लीडरशिप टीम इन सब के साथ कोऑर्डिनेट करके चलेगी, और अप्रेजल टीम इन सबको कोऑर्डिनेट करके फिर उनको क्या आउटकम आए उस हिसाब से इनको सबको अप्रे मतलब मोटिवेट, मोटि समझ रहे हो, प्रमोट टाइप, इस टाइप से करेगी। अप्रेजल वैसे प्राइवेट कंपनीज वगैरह में यूज होता है, क्या क्या बोनस मिलना है, ये सब चीज़ें, ठीक है। फिर आता है बेसलाइन इंफॉर्मेशन। जो प्लानिंग टीम्स ने फॉर्मेशन करी है वो अब अपनी अपनी इंफॉर्मेशन गैदरर की तरह काम करेंगे। क्या करेंगी? इंफॉर्मेशन गैदरर की तरह काम करेंगे, ठीक है। अब इंफॉर्मेशन गैदर करेंगे, इकट्ठी करनी, जैसे अगर उन्होंने कहा कि भी हमने स्कूल में एनरोलमेंट, फ्यूचर एनरोलमेंट क्या होना चाहिए इसकी रिक्वायरमेंट के लिए, है ना, इसके लिए उन्होंने पहले कम्युनिटी से संपर्क करना, स्कूल के क्या क्या फैसिलिटीज और इम्प्रूव करी जा सकती हैं, स्टाफ के लिए और क्या क्या चीज़ें इंप्रूव करी जा सकती हैं, है ना, और जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे बातचीत शुरू करनी शुरू करी, ठीक है। स्कीम्स निकालने की भी, अगर किसी के तीन बच्चे हैं तो हमारे स्कूल में तीनों को पढ़ाओगे तो एक की फीस माफ़, तो इस तरह की जब हम चीज़ें लेके आ जाते हैं तो उसको बोलते हैं, तो मतलब इंफॉर्मेशन गैदर करना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, प्लानिंग कर रहे हैं अभी। फिर उसके बाद आता है विजन बिल्डिंग। विजन बिल्डिंग में क्या होता है भाई? Vision building and the vision and the collected baseline data can be of much use to navigate direction for preparation of school based development plan. For vision building you have to review your, एक सेकेंड, इसमें क्या करना पड़ता है हमें, देखो विजन बिल्डिंग ये ना वो मत मान के चलना कि वो पीछे वाला विजन वाला है, विजन वो अलग था, ये vision building in the sense कि सबके सामने आप अपनी बात कैसे रख पाओगे, लोगों के सामने जब, या फिर अपनी टीम्स के सामने जब आप अपना विजन स्टेटमेंट लेके आते हो, जैसे ब्रोशर नहीं होता एक तरह का, उस तरह का, समझ में आई या नहीं समझ में आई? जैसे आप अपने तीन साल एक तरह से चीजों को रिटर्न फॉर्म में जब लेके आ जाते हैं, ठीक है। अब जैसे अब इस विजन की खास बात क्या क्या होती है विजन स्टेटमेंट की, कि भी आपका विजन क्लियर होना चाहिए, उसके अलावा कंसाई मतलब साफ स्पष्ट होना चाहिए, है ना। ये दो तीन चीजें इसकी, और इसमें ज्यादा मेन पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी इसलिए बता दिया ताकि आप लोगों को कुछ आउट ऑफ द बॉक्स आ गया, आप लोगों को गड़बड़ ना कर दे बस, ठीक है जी। अब इसके अलावा एक और मेन चीज इसकी बचती है, वो है कि सेट प्रायोरिटीज। अब इन्होंने विजन बिल्डिंग कर लिया, अब किस प्रायोरिटी को पहले, मतलब किस काम को पहले करना, किसको बाद में। जैसे पहले तो एडमिशन वाले पार्ट पे ज़्यादा जोर दे दिया कि भाई आने वाले तीन महीने में अब एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, तो इसलिए अभी से गांव में जा जाके संपर्क करना, है ना, उसके अलावा लोगों से मिलना और पेम्पलेट छपवाना, ये सारी चीज़ें प्रायोरिटी बेस पे कर दी। दूसरा, फिर उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि भाई बच्चे ज़्यादा आएंगे तो एडमिशन के लिए रूम्स बढ़िया होने चाहिए या फिर बेंचेज अच्छे होने चाहिए, तो बेंचेज के लिए प्रोक्योरमेंट के लिए सारी फाइनेंशियल अरेंजमेंट्स करना, ये सारी चीज़ें प्रायोरिटीज सेट कर दी पहले ही। स्कूल डेवलपमेंट तभी तो, है ना। फिर इसके बाद क्या आ गया, आइडेंटिफाई। अब और ये तो काम कब होंगे, जब हम आइडेंटिफाई करेंगे, एसेस करेंगे और develop the learning needs of all children. हम ये एनालाइज करेंगे कि कौन सी क्या क्या बच्चों को ज़रूरतें हैं। जैसे हमने कहा कि भी रेमेडियल क्लासेस स्टार्ट कर दी, है ना, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। स्कूल डेवलपमेंट प्लान में हमने ऐड करा था रेमेडियल क्लास, तो इसको अभी से स्टार्ट कर दिया हमने, है ना, ये प्रायोरिटी पे रख ली। तो ये हो गया हमारी सेट प्रायोरिटी वाले में। फिफ्थ स्टेप आता है गोल या टारगेट। क्या होगा भाई? गोल या टारगेट, कि भी जो हमने goals comes next after you have developed the vision of your school along with your stakeholders. If your vision statement has been made for 3 years, it would be useful to have 3 annual goals that align with the vision. ठीक है, अब आप लोगों ने एक विजन लेके चले थे कि भाई स्कूल हमारा 3 सेक्शन हो तो उसके लिए बढ़िया एनरोलमेंट होगी। बढ़िया एनरोलमेंट 3 साल में जाके थोड़ी होगी, वो हर एक साल ईयरली प्लान बनाने पड़ेंगे आपको, ठीक है ना, ईयरली प्लान बनाने पड़ेंगे। ये ईयरली प्लान ऐसे हो जो इस 3 साल के विजन के साथ अलाइन करें, है ना। ऐसा ना हो ये इस 3 साल के साथ या जो आपने स्कूल डेवलपमेंट, स्कूल का डेवलपमेंट प्लान किया है या स्कूल के लिए जो प्लानिंग की है उसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर गए, मतलब विरोधी हो गए एक दूसरे के, है ना। आपने सोचा था कि ए, हमारे यहाँ पे बढ़िया बच्चे इंटेलिजेंट हो जाएंगे और आप टीचर सारे केवल कॉन्ट्रैक्चुअली रख रहे हो, फिर काम थोड़ी चलेगा। तो ईयरली भी प्लान करना पड़ेगा आपको, छोटी छोटी चीजें बारीकी से। इतना समझ आ गया। लास्ट आता है monitoring and evaluation, evaluation stage कि भी जो आपने once the school development plan is ready, जब आपने स्कूल डेवलपमेंट प्लान है वो रेडी कर लिया, उसके बाद उसका इम्प्लीमेंटेशन वाला पार्ट आ जाएगा और इवेल्युएशन कि भी जो हमने इम्प्लीमेंट किए चीज़ें 6 महीने में, 4 महीने में, 10 महीने में, 1 साल में, उसको एक बार पीछे मुड़ के जरूर देखना। यही लीडरशिप की मेन क्वालिटी होती है। कौन सी? एक लीडर की सबसे मेन क्वालिटी अब क्या आती है? रिफ्लेक्ट, है ना, कि भी जो हमने प्लान किया था उसका एनालिसिस करना, या फिर हमने जो अपनी क्वालिटीज है उसको अब एनालाइज करने के बाद, एनालाइज करने के बाद आ जाती है। इतना समझ आया या नहीं आया? अब इसकी सबसे इंपॉर्टेंट एक फैक्ट वाली चीज़ आप लोगों के पास लेके आ रहा हूँ, इसके बाद कुछ नहीं है। अब हमारी वो 2-3 चीज़ें मेन क्लियर हो चुकी है। अब इसकी एक मेन इंपॉर्टेंट चीज़ लेके आ रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनना भी, अदरवाइज कंफ्यूज हो जाओगे और दुखी जरूर हो जाओगे ज़्यादा। क्या हमारा जो आरटीई एक्ट आया था, क्या आया था हमारा, हमारा जो हमारा जो आरटीई एक्ट आया था, क्या आया था भाई? <coughs> जो आरटीई एक्ट आया था उसका सेक्शन 21 था। क्या था भाई हमारा आरटीई? एक सेकंड थोड़ा सा इधर चले जाइए एक बार। हाँ जी, अब आ जाइए। हाँ जी, जो हमारा आरटीई एक्ट था उसका सेक्शन 21 था, जिसमें एक उन्होंने कहा था कि भी कुछ लोग होंगे जो मिलके स्कूल के डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे। किसके लिए काम करेंगे भाई? स्कूल के डेवलपमेंट के लिए काम करेंगे, है ना। उस स्कूल डेवलपमेंट प्लान में कौन काम करेंगे? कुछ लोग काम करेंगे, और उस सेक्शन 21 में था और उन्होंने कहा गया उसको कहेंगे एसएमसी। क्या कहेंगे? SMC. A school other than school specified in sub clause, ये ठीक है। सेक्शन 2 है ना, ये इसके लिए स्कूल के लिए, सेक्शन 2 को यहां मत लेके आना एसएमसी के लिए। सेक्शन 21 है हमारा, shall constitute a school management committee consisting of, अब यहां से इसके नोट्स बना लेना। अब कौन कौन होगा स्कूल मैनेजमेंट कमेटी में? सबसे पहले होगा एक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, कोई भी लोकल अथॉरिटी का इलेक्टेड मेंबर होगा, है ना। पेरेंट्स होंगे, या फिर जो बच्चे हैं ना हमारे स्कूल में, जो स्कूल में बच्चे पढ़ने वाले हैं उनका कोई गार्जियन या फिर पेरेंट्स, ठीक है, और टीचर्स, ठीक है जी। ये तीनों लोग मिलके, याद रखना कौन कौन, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, पेरेंट्स या फिर गार्जियन, या और उसके अलावा टीचर्स, ये मिलके क्या बनाएंगे भाई? स्कूल मैनेजमेंट कमेटी। क्या बनाएंगे? School management committee. अब इसमें किस किस रेशो में ये लोग होंगे, यहां से क्वेश्चन बनता है। सबसे पहले, सबसे पहले आता है कि भी अगर मान लो चार लोग हैं ना, चार में से तीन मेंबर तो पेरेंट्स की साइड से होंगे। किसकी साइड से होंगे भाई? पेरेंट्स। समझ में आई या नहीं आई? पेरेंट्स की साइड से होंगे। पेरेंट्स इन द सेंस कि भी स्कूल से केवल एक होगा, तीन लोग किसकी साइड से होंगे? पेरेंट्स की साइड से होंगे। एक चीज समझ में आ गई, ठीक है। और उसके अलावा इसने क्या कहा कि भी हमारी कमेटी के 50% कौन होंगे भाई? 50% होंगी हमारी महिलाएं, 50% फीमेल और 50% मेल एसएमसी में कंस्टिट्यूट करेंगे, बढ़ेंगे। अब इसके अलावा आ जाओ, एक सेकंड थोड़ा सा, है ना, ये हमारी इस, है ना। अब इसके अलावा और कौन होगा? It will also include members amongst the local educationist. कोई आपके आसपास, आपके किसी गांव में स्कूल है कहीं दूर, और वहां पे कोई बढ़िया अकेला लड़का जो पीएचडी करके बैठा है, तो उसको कोई फैमिली ऐसी जो बहुत अच्छी वो है एजुकेशन के फील्ड में बढ़िया पढ़े लिखे है, तो उनमें से किसी को आप इंक्लूड कर सकते हो, है ना। चिल्ड्रन इन द स्कूल, किसी बच्चे को भी इंक्लूड कर सकते हो एसएमसी में, ये होने ही होने चाहिए। Teachers are also a part of SMC, teachers भी उसके पार्ट हो गए। अब टोटल कितने मेंबर होंगे इसके बारे में यहाँ पर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, वो आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से, स्कूल के हिसाब से मैनेज कर सकते हो, ठीक है जी। अब स्कूल मैनेजमेंट कमेटी क्या क्या काम करेगी, वो करेगी एक तो स्कूल की मोनिट-, काम को मॉनिटर करेगी, उसके अलावा स्कूल का डेवलपमेंट प्लान तैयार करवाएगी, ठीक है जी। स्कूल का जो डेवलपमेंट प्लान है वो एसएमसी के बिना नहीं हो सकता, ये चीज याद रखना। अब ये बात कहाँ कही गई है, ये आ गया यहां पर। जैसे सेक्शन 22 में अपनी आरटीई के सेक्शन 22 में एस स्कूल डेवलपमेंट प्लान की बात करी गई है। किसकी? स्कूल डेवलपमेंट प्लान की। ये चीज लिख लेना इंपॉर्टेंट है क्योंकि सीधा सीधा सा पॉइंट दिया हुआ है। आरटीई एक्ट है ना, आरटीई एक्ट 2009 के सेक्शन 22 में दिया गया है स्कूल डेवलपमेंट प्लान, और इसके every SMC constituted under section 1 और सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 21। सेक्शन 21 किसके लिए बनाता है? एसएमसी के लिए बना, एसएमसी को बनवाता है। और वो ये कहता है कि भी एसएमसी जो है वो स्कूल डेवलपमेंट प्लान तैयार करेगी, है ना, in such a manner as may be prescribed, कि भी इस तरह से जो बताया गया है, मतलब स्कूल के हिसाब से या फिर जो हमारे रूल्स में बताया गया है उसके हिसाब से तैयार करवाई गया। उसमें और क्या-क्या गाइडलाइंस दी गई है वो सुन लीजिए। स्कूल डेवलपमेंट प्लान है वो सेक्शन 1 के हिसाब से तैयार होगा। अब सेक्शन 1 कुछ नहीं है भाई, ये जो सेक्शन 21 है ना उसके सेक्शन 1 की बात कर रहा है, जिसमें वो एसएमसी की बात करता है, है ना, कि मतलब जो स्कूल डेवलपमेंट प्लान है उसकी, उसको कौन बनाएगा, उसको एसएमसी बनाएगी, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, है ना, और वही उसका बेस तैयार करेगी और वही ये बताएगी कि भी कैसे काम करना, कैसे काम नहीं करना, और वही उसको मॉनिटर भी करेगी। ठीक है, इतना समझ आ गया? नहीं ये समझ आ गया?
स्कूल, अब स्कूल डेवलपमेंट प्लान में और क्या क्या होगा, किस तरह से उसकी मीटिंग्स होंगी, ये जो चीज़ अभी आपके लिए लेके आया हूँ ना, ये अपनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डॉक्यूमेंट है। अब आगे सुनिए, the meeting is set to be held at least once a month. SMC की जो मीटिंग है ना स्कूल डेवलपमेंट प्लान के लिए, वो महीने में एक बार तो होगी ही होगी। And minutes and decisions of the meeting should be properly recorded. S जो एसएमसी कमेटी की मीटिंग होती है उसकी हम अपनी टीचर्स डायरी में लिखते हैं पॉइंट्स, याद रखना ये चीज़। आप कल को आओगे तो आप भी लिखोगे। फिर उसके बाद आता है the school development plan shall contain the following detail. क्या क्या होगा, estimate class wise enrolment year, है ना, एवरी ईयर कि भी बच्चे कितने, गर्ल्स कितनी है, बॉयज कितने हैं, है ना, गवर्नमेंट जॉब में कितनों के पेरेंट्स हैं, या एस सी एस टी से कितने बच्चे आते हैं, ये सब चीज़ें। फिजिकल रिक्वायरमेंट कि भी स्कूल में और क्या क्या ज़रूरतें हैं, स्कूल में और क्या क्या और इम्प्रूवमेंट्स कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें स्कूल डेवलपमेंट प्लान में इंक्लूड होंगी। उसके अलावा फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट्स क्या क्या है कि भी टीचर्स को सैलरी देनी है या फिर और एक दो टीचर रखने हैं स्कूल में, और क्या क्या अरेंजमेंट्स करने हैं, उसके लिए फाइनेंशियल जो ज़रूरतें होंगी उसका ध्यान भी स्कूल डेवलपमेंट प्लान में रखा जाएगा। Year wise detail of required additional financial resources, ये सारी चीज़ें वैसी होगी। समझ में आ गई या नहीं आ गई? ये था भाई हमारी क्लास में आज हमने क्या क्या पढ़ लिया, आप लोगों के ध्यान में आ गया होगा। हमने तीनों पॉइंट्स हमारे क्लियर कर लिए हैं। अगर आपके क्लियर हो चुके हैं तो आप बता दीजिए, अगर नहीं हुए हैं तो आप प्लीज़ Comment section में बता देना। ये बहुत ही एक रिच आपका सेशन होने हुआ है I think, ठीक है ना। बहुत सारे आपके नोट भी बन गए होंगे इसमें, लेकिन भाई पहला मेरा दिन था और आप लोगों के लिए ये टॉपिक नया था, तो इतने में से आपका नंबर बिल्कुल भी नहीं कटना चाहिए। इसके अलावा एक आप लोगों के लिए एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन जो मेरे ध्यान नहीं रही थी और जो मैं भूल गया था, थोड़ा सा एक सेकंड थोड़ा सा इधर आ जाइए, वो बता देता हूँ। लीडरशिप की एक दो क्वालिटीज हैं भाई जो मैं बताना भूल गया था और वो पेपर में ज़रूर आती है, ठीक है। जैसे एक पहला आता है कोच स्टाइल लीडरशिप, है ना, कोच स्टाइल लीडरशिप। इसमें क्या होता है, जब आप स्ट्रेंथ, मैंने आप लोगों को बता दिया था, शायद ये तो बता दिया था, है ना, जब स्ट्रेंथ और वीकनेस को तुरंत पता लगा के उसके ऊपर एक्ट करता है कोई लीडर, अपनी टीम की स्ट्रेंथ और वीकनेस को ध्यान में रखते हुए तुरंत उसके ऊपर काम करता है तो उसको बोलते हैं कोच स्टाइल लीडरशिप। और दूसरा होता है जब आपको फ्री हैंड दे दिया जाए, क्या दे दिया जाए, फ्री हैंड दे दिया जाए, उसको बोलते हैं लेसेज फायर। क्या बोलते हैं, लेसेज फायर। ये आपको एक क्वेश्चन एक दो आप लोगों को मॉक टेस्ट वगैरह में भी मिल जाएंगे, तो ये ध्यान रखना, लेसेज फायर। अब इसको कैसे लिखते हैं वो देख लीजिए, L A I double S है ना, ई और जेड है ना, एफ I R E. अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है let them do, कि भी मतलब जहां आपको एक तरह से थोड़ा सा फ्री हैंड दे दिया जाए, जिसमें कि भी आप लोगों को करने दो, इनको अपने हिसाब से एक बार चीजें हैंडल करने दो, तब हम बोलते हैं लेसेज फायर टाइप की लीडरशिप क्वालिटी है यहाँ पर। इतना पता चला या नहीं पता चला, है ना। इसमें अथॉरिटी जो है वो आपकी टीम या फिर एम्प्लॉयज के पास होती है। किसके पास होती है, एम्प्लॉयज के पास होती है, ठीक है जी। और कोच स्टाइल में क्या होता है, कोच स्टाइल का आप लोगों को पता चल गया होगा। इसमें क्या होता है, जब आप ग्रोथ आपकी पॉजिटिव और नेगेटिव को पता, अब इसके अलावा तीसरा एक मेन इंपॉर्टेंट है ट्रांजिशनल, सॉरी ट्रांसैक्शनल। क्या होता है, ट्रांसैक्शनल, सॉरी ट्रांजैक्शनल। इतना बोल बोल के ना मेरा ही मुंह होने लग गया, ठीक है जी। ट्रांजैक्शनल क्या होता है, ट्रांजैक्शनल, हाँ जी ट्रांजैक्शनल। इसमें क्या होगा, जब आप ये कहो कि भी आज का टारगेट पूरा कर देना, तुम लोगों को बोनस मिल जाएगा। जब इस तरह का हम ये कहें ना, एक्शन एंड रिवार्ड कंसेप्ट, क्या हो जाए, एक्शन एंड रिवार्ड। जब action and reward concept use हो तो वो होता है ट्रांजैक्शनल, ठीक है। ट्रांजैक्शन, मनी ट्रांजैक्शन करते हैं ना हम, उससे याद रखना इसको ट्रांजैक्शनल। लेकिन इससे मिलता जुलता है एक ट्रांसफॉर्मेशनल, उसको इससे मत जोड़ देना। वो होता है जहां पर आपकी स्किल डेवलपमेंट की बात करें, जहां आपकी ट्रांसफॉर्मेशनल, ठीक है ना, ट्रांसफॉर्मेशनल, ठीक है जी। इसमें क्या हो, जहां आपकी स्किल्स की बात करी जाए, क्या बात करी जाए, जहां आपकी स्किल्स की बात करी जाए, जहां आपकी क्वालिटीज़ की बात करी जाए, है ना, जहां आपकी स्ट्रेंथ्स की बात करी जाए, जहां आपकी ऑलराउंड डेवलपमेंट की बात करी जाए, जहां आपके इंस्टीट्यूशन के कल्चरल वैल्यूज़ की बात करी जाए, वहां होता है ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप। इतना समझ आया नहीं आया? तो भाई हमारे तीन टॉपिक मेनली कवर हो चुके हैं आज के। <coughs> तो बताना आज की क्लास आप लोगों को कैसे लगी, और ऑल द बेस्ट। जो भी कमियां हमारी रह गई होंगी वो हम पूरी कर लेंगे अगली क्लास में। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुभकामनाएं। भारत माता की जय, जय श्री राम।